हरियाणा बोर्ड ने कल एक नोटिस जारी किया था जिसमें बताया गया था कि दसवीं और बारहवीं ओपन के स्टूडेंट जिनका रिज़ल्ट 19 तारीख को आया था और जिसकी उस रिज़ल्ट के अंदर रीअपियर आई हुई थी, या फिर ऐसे छात्र हैं जो इम्प्रूवमेंट करना चाहते हैं, या फिर रेगुलर के छात्र हैं जो फेल है, यानी कि उनके रिज़ल्ट में नोट क्वालिफाइड लिखा हुआ है और वो CTP का फार्म भरना चाहते हैं जिसमें सिर्फ फेल सब्जेक्ट के ही पेपर देकर वो पास हो सकते हैं, तो उन सब के जो है फार्म आज हरियाणा बोर्ड ने जारी कर दिए हैं। यानी कि आज हरियाणा बोर्ड ने Re-Appear का, CTP का, यानी कि CTP की फुल फॉर्म होती है क्रेडिट ट्रांसफ़र पॉलिसी, और Improvement के और additional Subject के फॉर्म जो है जारी कर दिए हैं। अब छात्र जो हैं अपने फार्म भर सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि आपको कैसे अपना फार्म भरना है, लास्ट डेट क्या है और किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब मैं आपको बताता हूं कैसे आपको अप्लाई करना है। सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और hbse लिखकर सर्च करना है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ बिल्कुल इसी तरह से लिखें और सर्च कर दें। जैसे ही आप सर्च करोगे तो आपके सामने लिंक आएगा, लिखा होगा board of school education Haryana Bhiwani, जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है, और इस लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट स्क्रीन आ जाएगी और जो हरियाणा बोर्ड की मेन वेबसाइट है वो खुलकर आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पर स्क्रॉल करते हुए आपको नीचे की तरफ जाना है। जब आप नीचे की तरफ जाओगे तो आपको लिंक मिलेगा, यहाँ पर लिखा हुआ है online registration for secondary, senior secondary, open, CTP, reappear, improvement, additional exam September 2023, जैसा कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। आपको इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपके पास डेस्कटॉप है या लैपटॉप है तो वहाँ पर आपको स्क्रीन पे ही मिल जाएगा, वहाँ पर स्क्रॉल करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप मोबाइल से फार्म भर रहे हैं तो आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना होगा। अब इस लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है नेक्स्ट स्क्रीन आएगी और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो आप देख लीजिए। Download double payment refund proforma, यहाँ पर देखें अगर किसी भी टेक्निकल फॉल्ट की वजह से अगर पेमेंट दो बार हो जाती है तो आप अपने पेमेंट को वापस मंगवा सकते हैं। उसके लिए आपको ये जो फॉर्म है वो फिल करके भेजना होगा। उसके अलावा यहाँ पर बताया गया है कि 30/5/2023 से लेके 18/6/2023 तक आप विदाउट लेट फीस फार्म भर सकते हैं। 19/6/2023 से लेके 30/6/2023 तक आप सौ रुपये लेट फ़ीस के साथ फार्म भर सकते हैं। उसी तरह से यहाँ पर डेट लिखी हुई है तीन सौ रुपये लेट फ़ीस के साथ, और ये जो डेट है इन डेट के अंदर आप एक हज़ार रुपये लेट फ़ीस के साथ फार्म भर सकते हैं। और जो दसवीं की फ़ीस है यहाँ पर देख सकते हैं आप, वो ग्यारह सौ रुपये है additional Subject की, और Re-Appear की फ़ीस है हज़ार रुपये, और CTP यानी कि क्रेडिट ट्रांसफ़र पॉलिसी की फ़ीस जो है वो ग्यारह सौ रुपये है। और CTP के फार्म वो छात्र भरते हैं जो रेगुलर में फ़ेल हो गए हैं और चाहते हैं कि फेल सब्जेक्ट में ही पेपर देकर वो पास हो जाए, क्योंकि CTP के अंदर सिर्फ उन्हीं सब्जेक्ट के अंदर अप्लाई कर सकते हैं जिसमें आप फेल हैं। जिस सब्जेक्ट में आप पास हैं उसके नंबर जो है एज इट इज़ यूँ के यूँ ओपन में कन्वर्ट हो जाएंगे, यानी कि ओपन में चले जाएंगे, शिफ्ट हो जाएंगे और आपको एग्ज़ाम देना होगा सिर्फ फेल सब्जेक्ट का। और जैसे ही आप पास होते हैं तो आपको हरियाणा ओपन बोर्ड की मार्कशीट दी जाती है। इसमें प्रैक्टिकल सब्जेक्ट सौ रुपये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, यानी कि दसवीं क्लास की फ़ीस है। अगर एडिशनल का फार्म भरते हैं तो ग्यारह सौ रुपये फ़ीस लगेगी। Re-Appear आई हुई है तो एक हज़ार रुपये फ़ीस लगेगी। और CTP का फार्म भरना चाहते हैं रेगुलर के छात्र तो ग्यारह सौ रुपये फ़ीस लगेगी। और प्रैक्टिकल के फ़ीस जो हैं वो सौ रुपये हैं। उसके बाद है बारहवीं के, बारहवीं के ग्यारह सौ पचास रुपये हैं additional subject के फॉर्म के। Re-Appear के फॉर्म के हैं एक हज़ार पचास और ग्यारह सौ पचास है CTP के और सौ रुपये इसके भी हैं प्रैक्टिकल के लिए। और उसके बाद यहाँ पर जो है इंस्ट्रक्शन भी दी गई है, इंस्ट्रक्शन देख लीजिए। All the private student who wants to enroll in CTP reappear full improvement, partial improvement and additional category open reappear 2023 will do the registration by clicking on click here button। यानी कि जो ये बटन आपको दिखाई दे रहा था ऊपर, इस बटन के ऊपर क्लिक करके आपको अप्लाई करना है फर्स्ट टाइम। और ध्यान रखना ये जो राइट साइड में यहाँ पर यूज़र आईडी और पासवर्ड लिखा हुआ है और ये कैप्चा लिखा हुआ है, अगर आप फार्म को बीच में छोड़ देते हैं और दोबारा लॉगिन करना चाहते हैं तो उस टाइम पर आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डालने के बाद आप दोबारा लॉगिन कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम जो अप्लाई करेंगे वो यहाँ से करेंगे क्योंकि यहाँ पर आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है क्रिएट होगा। उसके बाद जो है आप फिर यहाँ पर सेकंड टाइम यहाँ से सेकंड फर्स्ट टाइम के बाद जितनी बार भी आप अप्लाई करना चाहें वो आप यहाँ से अप्लाई कर यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद अगली इंस्ट्रक्शन देखते हैं। Student are advise to double check the complete form that each and every column is filled with correct details particular before submitting the application for examination. यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि भाई आप अपना फॉर्म जो है पूरा करने से पहले अपने जो भी इंफॉर्मेशन दी है उसको डबल चेक कर लें कि कहीं कोई गलती ना हो। उसके बाद है after successfully registration student are advise to note their registration number and password. कहता है कि जब आप सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है और जो पासवर्ड है उसको नोट कर लीजिए। Which also would be sent on their registration email ID and mobile number, जो आपकी ईमेल आईडी पर भी भेजा जाएगा और आपके मोबाइल नंबर पर भी भेजा जाएगा।
After the submission of online form and payment either through net banking and credit debit card, no correction would be made in any circumstances. यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर एक बार आप पेमेंट कर देते हो, आप अपना फॉर्म फिल कर देते हो, तो फिर किसी भी परिस्थिति में आप अपनी डिटेल्स को चेंज नहीं कर सकते, यानी कि जो इन्फॉर्मेशन आपने दी है उसको चेंज नहीं कर सकते हो अगर एक बार पेमेंट हो जाती है। उसके बाद वापस ऊपर जाते हैं और अप्लाई करते हैं, कैसे फॉर्म के लिए अप्लाई करना है। यहाँ पर क्लिक here इस बटन के ऊपर क्लिक करना है फर्स्ट टाइम जब आप फॉर्म के लिए अप्लाई करेंगे तो इसके ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने जो है कुछ इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी। सबसे पहले है क्लास, अगर दसवीं के छात्र हैं तो ये वाला ऑप्शन है और बारहवीं के हैं तो ये वाला ऑप्शन है। तो यहाँ पर सेकेंडरी वाला चूज़ कर लेते हैं। अप्लाई फॉर, किस चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं, रीअपियर, यानी कि अभी आपका रिजल्ट आया था 19 मई को और उसमें आपका रिजल्ट में रीअपियर आया हुआ तो रीअपियर वाला ऑप्शन चूज़ करें। अगर रेगुलर से जैसे छात्र हैं जो फेल हो गए थे या फिर पहले CTP का पेपर दिया था और उसमें फिर से फेल हो गए हैं, यानी कि दो में CTP थी और एक में पास हो गए, एक में रहता है, तो फिर से CTP के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पार्शियल Improvement के लिए, फुल Improvement के लिए, पार्शियल Improvement में जो है एक ही सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और फुल Improvement में मैक्सिमम चार सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद है additional subject, सब्जेक्ट यानी कि कोई अगर additional Subject लेना चाहता है तो उसके लिए additional Subject वाला ऑप्शन है। तो यहाँ पर आपको reappear, मान लीजिए reappear के लिए अप्लाई करना है तो reappear के ऊपर क्लिक करें। जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो उसके बाद सेलेक्ट करना है ईयर, जो reappear कब आया था। अगर अभी आया था तो 2022 वाला ऑप्शन चूज़ करना है। 2021 में था, 20 में, 19 में, 18 में, तो ये ऑप्शन दिए गए हैं। 18 तक के छात्र जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर 2022 सेलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद है सेशन, कौन सा सेशन था, जुलाई वाला था, अगस्त वाला था, मार्च अप्रैल वाला, सितंबर अक्टूबर। तो अभी तो जो है आपका मार्च अप्रैल वाला ही था, तो उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पर अपना रोल नंबर डालें और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, और डेट ऑफ बर्थ वही डालनी है जो आपके स्कूल रिकॉर्ड में है। जैसे ही आप ये सारी चीज़ें फिल कर देते हैं उसके बाद जैसे ही सर्च के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका रिकॉर्ड आ जाएगा और वहाँ पर जो है आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है ऑलरेडी फिल हो जाएंगी, क्योंकि हरियाणा बोर्ड के पास आपका रिकॉर्ड ऑलरेडी है। जैसे ही आप अपना रोल नंबर देंगे तो अधिकतर चीज़ें जो हैं ऑटोमेटिकली फिल होंगी, कुछ चीज़ें आपको फिल करनी होंगी और लास्ट में जो है आपको पेमेंट करनी होगी, उसके बाद आपका फॉर्म फिल हो जाएगा।
तो इस प्रकार से आप अपना रीअपियर का, CTP का कंपार्ट वो इम्प्रूवमेंट का और additional Subject का फॉर्म भर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।